नियत कितने भी अच्छी हो दुनिया आपको आपके दिखावे से जानती है और दिखावा कितना भी अच्छा हो उपर वाला आपको नियत से जानता है मेहनत करे तो धन बने सब्र करे तो काम मीठा बोले तो पहचान बने और इज़त करे तो नाम किसी का असली चरित्र तभी सामने आता है जब आप उसके मतलब के नहीं रहते इंसान की बड़ी अजीव फित्रत है मरे हुए पर रोता है और जिंदे को रुलाता है तन जितना घूमता रहे उतना ही स्वस्त रहता है और मन जितना इस्थिर रहे उतना ही स्वस्त रहता है खुश रहना है तो चुप रहना सीखो क्योंकि खुशियों को शोड पसंद नहीं हजार चाहने वालों से एक निवाने वाला बहतर है अक्सर अकेले पन से वही गुजरता है जो जिन्दिगी में सही फैसलों को चुनता है दिमाग का ज़्यादा इस्तिमाल और जुमान का कम इस्तिमाल आदमी को एक बहतर इंसान बना देता है पैसों की गर्मी अक्सर रिष्टों को जला देती है हित चाहने वाला पराया भी अपना है और अहित चाहने वाला अपना भी पराया है बुराया ढूनने का शोक हो तो शुरुआत खुश से ही कीजिए, दूसरों से नहीं समझदार इंसान से की गई, कुछ मिनट की बात हजारों किताबे पढ़ने से बहतर होती है वेद पढ़ना आसान हो सकता है, पर किसी की वेद ना पढ़ना आसान नहीं तूटा हुआ विश्वास और छूटा हुआ बच्पन, जिन्दिगे में कभी दोवारा बापिस नहीं रिलता किस्मत से फैसले नहीं बदलते, लेकिन फैसले से किस्मत एक दिन जरूर बदलती है दुनिया में सबसे सफल इनसान वही है, जिसे तूटे को बनाना और रूठे को मनाना आता है कहने को तो बहुत सी बाते हैं, पर असली सुकून चुप रहने से ही मिलता है डिग्रियां तो आपके पढ़ाई के खर्चे की रशीदे हैं, ज्यान वही है जो आपके किरदार में जलगता है अगर आपको कुछ बड़ा करना है, तो बड़ी लोगों की तरह सोचू जो चीज आपको चैलेंज करती है, वही आपको चेंज कर सकती है चाय और चरित्र जब भी गिरता है, तो वह ऐसा दाग लगाता है, कि धोने से भी नहीं जाता अच्छा दिखने के लिए मत जीओ, बलकि अच्छा बनने के लिए जीओ सफल व्यक्ति वह है, जो खुद पर फैके गई इटों से मजबूत नेम बना ले हर कोशिश में शायद सफलता नहीं मिल पाती, लेकिन सफलता का कारण कोशिश ही होती है